तो hello friends, आपका स्वागत है। इस video में आपको ये नहीं बताया जाएगा कि 90% लोग फेल क्यों होते हैं। इस video में आपको ये बताया जाएगा कि 10% जो पीपल होते हैं वो कैसे अपने लाइफ को अच्छा करते हैं एंड अपने टारगेट को अचीव करते हैं, एक सक्सेसफुल लाइफ की ओर अपना कदम कैसे लेके जाते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ एक 7 ट्रिक बनाए हैं। अगर इन 7 ट्रिक को अगर फॉलो किया जाए मेरे हिसाब से तो अपने टारगेट को अचीव करना कहीं ना कहीं किसी हद तक ईजी हो जाता है। तो आइए जानते हैं 7 ट्रिक को एंड video स्टार्ट करते हैं। मैंने जो यहाँ पे एक 7 ट्रिक जो बनाया है वो कुछ इस टाइप के। पहला लर्न, दूसरा हार्डवर्क, तीसरा डिसिप्लिन, चौथा टारगेट, पांचवा एडिक्शन, छठा पेशेंस एंड सातवां मेरे ख्याल से इतना करने के बाद टारगेट अचीव हो जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक को। जो हमारा पहला टॉपिक था वो था पहला लर्न। आप अपने लाइफ में क्या क्या सीख सकते हो और किसे किसे सीख सकते हो ये आपसे बेहतर किसी और को नहीं पता है ना। सिगरेट पीना भी आप लोग सीखते हो, दारू पीना भी सीखते हो, लेकिन लाइफ बनाना 90% पीपल जो होते हैं वो नहीं सीखते, वो केवल 10% सीखते हैं। आपको ये खुद को पता होना चाहिए कि आप क्या सही कर रहे हो और क्या गलत। आप अपने लाइफ में जो पहला टीचर जो आप जिससे लर्न करते हो वो होते हैं पहले आपके माँ बाप, दूसरा टीचर, तीसरा आपके जो बड़े होते हैं वो, एंड चौथा आप खुद। ठीक है, जो माँ बाप, टीचर एंड जो बड़े होते हैं वो आपको केवल एक डायरेक्शन बता सकते हैं कि भैया देखो आप इस डायरेक्शन में जाओगे तो आपको अच्छा होगा। लेकिन ये जो चौथा ऑप्शन है आप खुद, ये मैं आपको अभी अप्लाई करके भी दिखा सकता हूँ। आप मान के चलिए आप टेंथ एग्ज़ाम में हैं। टेंथ एग्ज़ाम में 2-3 एग्ज़ाम होते हैं, है ना। पहला स्कूल में होता है, दूसरा प्री बोर्ड होता है एंड तीसरा फाइनल होता है। होता है। पहले एग्ज़ाम टेंथ के पहले एग्ज़ाम में आपका पेपर थोड़ा कम आया, दूसरे एग्ज़ाम में उससे थोड़ा ज़्यादा आया एंड फाइनल एग्ज़ाम में आपने बहुत अच्छा नंबर लाया। यहाँ पे आपको ये पता चल रहा है कि आपने धीरे धीरे प्रोग्रेस किया खुद को, है ना। क्योंकि पहले नंबर पे, क्योंकि आपको पता है कि जो टेंथ होता है वो हमारे लाइफ का कितना महत्वपूर्ण अंग होता है एंड ये हमारे लाइफ का पहला सीढ़ी भी कहा जाता है जिसको हम लोग को चढ़ना रहता है एक अच्छे मार्क्स को लेकर के। आपने जो पहला एग्ज़ाम दिया था वो कुछ अच्छा नहीं गया था, जो दूसरा एग्ज़ाम है वो उससे थोड़ा अच्छा गया था एंड जो तीसरा एग्ज़ाम जो फाइनल होता है वो आपका बहुत ही बेहतरीन गया था। मतलब आपने जो अपने जो पास्ट था उससे कुछ सीखा है ना। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि मतलब आप अपने आपके टीचर हो, आपको खुद को पता होना चाहिए कि आप सही कर रहे हो गलत कर रहे हो, कहाँ पे क्या करना चाहिए कैसे करना चाहिए, आपको खुद को पता होना चाहिए। एंड सीखना, भाई अपने लाइफ से सीख कोई और नहीं सिखा सकता। लाइफ एक खुद में टीचर है। आप जहाँ पे हो और जहाँ पे जाओगे वो आप अपने लाइफ से कुछ ना कुछ सीखते हुए जाओगे। भाई दूसरा टॉपिक है हार्डवर्क। दुनिया आपके नीचे झुकेगी अगर आपने हार्डवर्क किया तो। बिना हार्डवर्क के कुछ नहीं है। आप सीख भी लोगे ना तो अगर आप उसको अप्लाई नहीं करोगे अपने वर्क को करके तो कोई फ़ायदा नहीं होगा ऐसा सीखने का। भाई मेरे फैमिली में बोलते हैं कि जवानी में बहुत नींद आता है, बहुत, एंड बुढ़ापा में नींद उड़ जाता है। इस बात को अगर सब सही कहता है तो भाई रियली में नींद तो आता है, लेकिन अगर नींद तोड़ करके मैं रात भर जाग करके अगर youtube video बना रहा हूँ तो इसके पीछे कोई कारण है तभी ना। मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, कुछ कारण है तभी ना। भाई मेहनत तो करना पड़ेगा, इसको आप खुद समझो, मेहनत करना पड़ेगा। बिना मेहनत के लाइफ में आप कुछ नहीं कर सकते हो, कुछ नहीं, एक रुपये भी। भाई भीख मांगने में भी मेहनत लगता है, आपको अच्छे से पता है, मेहनत तो करना पड़ेगा। भाई जो हमारा तीसरा टॉपिक आता है वो है डिसिप्लिन। भाई अगर मानो अगर मेरे को एक youtube video बनाना है तो उससे रिलेटेड मेरे को डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि एक video मैंने आज डाला और दूसरा video पाँच दिन बाद, है ना। ये तो वही बात हो गया कि आप एक दिन एकदम दो रोटी खाएं एंड पाँच दिन धंगच के खाएं और पाँचवा दिन फिर रो-, दो रोटी खाएं, ना होना चाहिए। दुनिया में सब चीज़ डिसिप्लिन के साथ चलना चाहिए। लॉ को भाई डिसिप्लिन से पालन करते हो ना, घर का जो मेंटेन है भाई, अपने पूजा रूम में आप चप्पल पहन के नहीं जाते हो, ये क्या है? ये डिसिप्लिन है। तो भाई अपने टारगेट को लेकर के अपना हर समय एक डिसिप्लिन मेंटेन बनाए रखें कि भैया डेली हमको चार घंटा youtube को देना है। अगर youtube को अगर हम चार घंटा देते हैं तो ये चार घंटा मेरे लिए आगे चल करके कहीं चार लाख दे दे, कहीं चार हज़ार दे दे, हो सकता है कहीं चारों करोड़ दे दे, हो सकता है कि नहीं, बट डिसिप्लिन मेंटेन करने पे होता है। भाई जो हमारा चौथा टॉपिक है वो है टारगेट। भाई जो आप इतना लर्न करते हो, हार्डवर्क करते हो, डिसिप्लिन करते हो, किसके लिए? आपके पास कोई टारगेट होगा तभी ना। एंड उस टारगेट को अचीव करने के लिए आप इतना मेहनत कर रहे हो तो ज़रूर आपका टारगेट जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। भाई आप डॉक्टर बन रहे हो, आप engineer बन रहे हो, आप लोको पायलट बन रहे हो, आप पायलट बन रहे हो, आप यूट्यूबर बन रहे हो, ये सब क्या है? ये एक टारगेट है, है ना। अब आप सोचो अगर आपको रेलवे में जाना है लेकिन आप youtube video बना रहे हो, तो क्या आप कभी रेलवे में जा पाओगे? नहीं जा पाओगे। आपका हमेशा टारगेट जो है ना वो सही रहना चाहिए एंड सटीक होना चाहिए कि मैं ये टारगेट अचीव कर सकता हूँ। तो आपका जो टारगेट होना चाहिए ना वो एकदम सही होना चाहिए। टारगेट आपका अगर गलत हो गया ना तो आपका लाइफ बर्बाद हो सकता है। तो हमेशा अपने टारगेट को सोच समझ कर और सही ढंग से आराम से एकदम एक बार सोच लो ना, फिर मेहनत करेंगे ना, फिर उसके प्रति सीखेंगे ना, पहले अपना एक अच्छा सा टारगेट अचीव कर लो। पांचवा टॉपिक है वो है एडिक्शन। आदत बना लो भाई। इन सब चीज़ को जो ऊपर मैंने बताया है उन सब चीज़ को आदत बना लो। आदत बनाओगे ना भाई, बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है आदत बनाना किसी चीज़ को। भाई दारू का आदत सबको लग जाता है, सिगरेट का आदत सबको लग जा रहा है, लेकिन सक्सेस का आदत किसी को नहीं लग रहा है। पैसा कमाने का आदत बहुत कम लोग को लग रहा है, नौकरी लेने का आदत है सबको, लेकिन नौकरी देने का आदत किसी को नहीं लग रहा है। आदत बना लो भाई, आदत कि हमको डेली 3 से 4 घंटा जो काम से रिलेटेड कर रहे हैं काम, उस काम पे हमको देना है। अगर 4 घंटा डेली का दे दिए ना भाई, तो ये 4 घंटा फ्यूचर में आपके लिए बहुत बड़ा अमाउंट बन के निकल सकता है। 4 घंटा आप अपने लाइफ का सोचोगे 4 घंटा हटाओ, लेकिन 4 घंटा अगर आपने आदत बना लिया ना डेली का बैठने का, एक जगह बैठ करके आप जो काम कर रहे हो उसके प्रति अगर सोचने का भी आदत बनाओगे ना, तो जो आपका थिंकिंग माइंड है वो बहुत अच्छा काम करने लगेगा। एंड आदत किसी चीज़ का पड़ जाता है ना, तो वो चीज़ आगे चल के थोड़ा इजी हो जाती है। तो आदत ज़रूर बनाओ भाई। जो हमारा छठा पॉइंट है ना, ये बहुत से लोगों का परेशानी है, पेशेंस रखना भाई। छठा टॉपिक भाई पेशेंस। पेशेंस जिस आदमी ने रख लिया उस आदमी ने दुनिया जीत लिया। पेशेंस जिस आदमी ने नहीं रखा, हड़बड़ा करके जो काम कर दिया, तो कहते हैं ना हड़बड़ा के किया हुआ काम कभी भी अच्छा नहीं होता, तो वही बात हुआ। तो पेशेंस भी बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। एंड जो हमारा जो सेवन टॉपिक है वो है भाई, इतना मेहनत, इतना सीखने के बाद, इतना हार्ड वर्क करने के बाद, इतना डिसिप्लिन मेंटेन करने के बाद, इतना टारगेट बनाने के बाद, इतना एडिक्शन, इसको आदत बनाने के बाद, इसको इतना पेशेंस रखने के बाद, तब जा कर के हमारा जो टारगेट है वो कहीं ना कहीं अचीव हो जाता है। एंड इस टारगेट को अचीव करने के बाद जो आपको खुशी, जो आपको मेहनत मिलेगा, ये आपसे बेहतर कोई नहीं बता सकता, कोई एक्सप्रेस नहीं कर सकता। जब आपका चैनल मोनेटाइज होगा ना, तो ये खुशी आपको खुद मोटिवेट करेगा आगे बढ़ने के लिए। तो भाई हमेशा 90% लोगों की तरफ ध्यान ना दो जो फेल हो रहे हैं, उन 10% लोगों पे ध्यान दो जो सक्सेस कर रहे हैं। तो होप करता हूँ कि आपको ये मेरा video अच्छा लगा हो। मिलता हूँ नेक्स्ट video में।